हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। QRMP scheme जो कि इस टाइम पे बहुत ज्यादा हॉट टॉपिक बना है और हर कोई मतलब एक ऐसा परेशान हो रहा है कि पता नहीं क्या आ गया। आज ना इसको बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे, ठीक है, एकदम सिंपल तरीके से। और जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ना तो आपको रियलाइज होगा कि एक्चुअल में इसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, मतलब ऑलरेडी हम जो चीजें देखी थी ना तो उसी से रिलेटेड सब कुछ है, ऐसा कुछ भी बहुत ज्यादा मेजर नहीं है। और जब पूरा एंड तक देखेंगे ना तो आपको कहीं ना कहीं रियलाइज होगा कि शायद मुझे इसकी जरूरत भी नहीं। मुझे वहीं से आपको एज अ जब आपके पास क्लाइंट्स आएंगे, अगर आप रिटर्न फाइलिंग वगैरह कर रहे हैं अपने क्लाइंट्स का, तो मैक्सिमम क्लाइंट्स को आप कहीं ना कहीं यही रिकमेंड करेंगे कि QRMP scheme रहने दो, इसको ऑप्ट इन मत करो, इसको छोड़ दो। तो क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, उन सब चीजों को समझने से पहले हमें ये समझना इंपॉर्टेंट है एक्चुअल में QRMP scheme क्या है। सो QRMP scheme मतलब quarterly return with monthly payment, ठीक है ना, QRMP की फुल फॉर्म है। तो अब इसके लिए एरो आपको विजिबल होगा, ठीक है ना, तो वहां से समझ लेना, क्योंकि मैंने लिखने का ऐसा कुछ था नहीं तो मैंने टैब वगैरह कनेक्ट नहीं करा पेन वगैरह से, ठीक है। क्वार्टरली रिटर्न, यहाँ पे आप जो रिटर्न फाइल करेंगे वो फाइल करेंगे क्वार्टरली। तो सर क्वार्टरली तो पहले भी फाइल करते थे, वहां पे भी हमारे पास पहले भी ऑप्शन था 1.5 CR से पहले हम जो GSTR 1 होती थी वो क्वार्टरली फाइल करते थे। हाँ बिल्कुल करेक्ट, 1.5 करोड़ के टर्नओवर में भी आप पहले वहां पे ऑप्शन होता था आपके पास, आप चाहते तो GSTR 1 quarterly opt कर लेते थे। बट पहले ना GSTR 3B वो आपको मंथली ही फाइल करनी पड़ती थी, वो उसके लिए आपके पास कोई ऑप्शन नहीं था, वो आपको मंथली फाइल करनी पड़ती थी, क्योंकि उसके थ्रू फिर क्या होता था, आपका टैक्स डिपॉजिट होता था। बट यहाँ पे GSTR 1 और GSTR 3B दोनों का ही ऑप्शन दे रहे हैं। कैसा? क्वार्टरली ऑप्शन दे रहे हैं कि आपको मंथली फाइल करना नहीं है, आप उसको क्वार्टरली फाइल कर सकते हो, ठीक है। तो मतलब देखो, पहले भी मैं कहता था कि कोई ज्यादा बेनिफिट नहीं है GSTR 1 को क्वार्टरली ऑप्ट करने के लिए, डिटेल्स आपको सारी मेंटेन करनी पड़ रही है, सब कुछ मेंटेन करना पड़ रहा है, 3B आपको फाइल करनी पड़ रही है। इनफैक्ट क्या होता था ना, क्लाइंट डेटा प्रॉपर नहीं देते थे या आपको डबल मेहनत करनी पड़ती थी, तो उसके लिए मैं वैसे भी रिकमेंड करता था कि मंथली ऑप्ट कर लो। और ऐसा यहाँ पे अभी क्वार्टरली आ गया है, तो देखते हैं क्या प्लस पॉइंट से कब, नेगेटिव पॉइंट से कब लेके बेनिफिट है। तो यहाँ पे हमें ना ये अच्छा किया है कि 3B का भी ऑप्शन दे दिया है कि अब उसको क्वार्टरली फाइल करो, तो 3 महीने तक ना तो GSTR 1 file करनी है ना 3B file करनी है, तो टेंशन फ्री रहना है, ठीक है। बट क्लाइंट अगर हमें पास आएगा ही नहीं, वो हमसे रिटर्न फाइल कराएगा ही नहीं, तो फिर वो फीस भी कैसे देगा। तो दोनों चीजें हैं, क्योंकि क्लाइंट उस चीज को नहीं समझता कि बर्डन उतना का उतना ही है अभी भी, ठीक है। अगर आप GST की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आपके ऊपर तो बर्डन उतना ही आएगा, क्योंकि डेटा तो अब भी मैनेज करना है, थोड़ा सा कम हुआ है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं आया, तो देखते हैं। लेकिन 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 टैक्स अब भी आपको मंथली ही पे करना है, ठीक है, मतलब यहाँ पे ना सेपरेट चालान सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया, यहाँ पे चालान का सिस्टम इंट्रोड्यूस कर दिया है, जिसके अंदर क्या हुआ है कि आप जो पेमेंट है, ठीक है, जो पेमेंट है वो कैसे करेंगे, वो आप मंथली करेंगे। तो पहले तो 3B के थ्रू आपकी पेमेंट होती थी, मतलब उसके थ्रू जाके चालान ही जनरेट होना था, बट अभी 3B छोड़ दिया, उन्होंने अलग सिस्टम कर दिया जिसको हम कवर करेंगे। तो इस केस में क्या हुआ, तो रिटर्न तो आपको क्वार्टरली फाइल करनी है, मगर पेमेंट आपको कैसी करनी है, मंथली करनी है। अच्छा, अब यहाँ पे देखते हैं स्कीम किसके लिए। देखो ये फर्स्ट वीडियो यूट्यूब पे भी अवेलेबल होगी, तो जो यूट्यूब पे स्टूडेंट्स देख रहे हैं तो यहाँ पे मैं आपको अच्छा डिटेल ओवरव्यू दे दूंगा, बट पूरी सिस्टम को समझने के लिए कि IFF scheme कैसे है, कैसे रिटर्न फाइल होनी है, कैसा टैक्स पे होना है, या उसका एक आइडिया अगर आपको चाहिए, या फिर ऑप्ट इन की डेट्स क्या है, ऑप्ट आउट की डेट्स क्या है, क्या बेनिफिट्स है, तो ये कोर्स आपका सेपरेटली एप्लीकेशन पे, जो हमारी एप्लीकेशन है जहाँ पे GST के सर्टिफिकेशन कोर्स वगैरह है, तो वहां पे भी आपको मिल जाएगा। तो अगर आप GST का एडवांस सर्टिफिकेशन कोर्स कर रहे हैं तो उसके अंदर आपको ये इनबिल्ट मिल जाएगा, मतलब फिर आपको सेपरेटली लेने की रिक्वायरमेंट नहीं है। बट अगर आप पहले से कर चुके हैं GST का सर्टिफिकेशन कोर्स और आपका कोर्स काफी पहले कंप्लीट हो गया था, या आप सिर्फ पर्टिकुलरली QRMP scheme को ही समझना चाहते हैं, तो नॉमिनल सी फीस पे अवेलेबल है, कुछ टाइम तक रहेगा फिर वो रिमूव हो जाएगा कोर्स, तो कुछ टाइम तक है, तब तक आप उसको एनरोल करके सीखना चाहें तो आप पूरा डिटेल में सीख सकते हैं, करेक्ट है। बाकी सारी वीडियोस आपको कोर्स के अंदर ही मिलेगी। So scheme is for eligible tax payer to file their form GSTR-1। जो स्कीम है ना वो सिर्फ उनके लिए है जो एलिजिबल थे GSTR-1 file करने के लिए और 3B file करने के लिए। मतलब GSTR-1 और 3B जो फाइल नहीं करना होता था जिनको, वो इसका बेनिफिट नहीं ले सकते। तो एक बहुत कॉमन बात बोलूं तो जो कंपोजिशन स्कीम वाले थे उनके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उनको GSTR-1 plus 3B file नहीं करनी होती थी, ठीक है ना। सो वो इस स्कीम का बेनिफिट नहीं ले सकते, ये रेगुलर टैक्स पेयर ही ले सकता है। While paying their tax dues on monthly basis through a challan, मतलब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, रिटर्न अपनी क्वार्टरली फाइल कर सकते हो अभी, और चलान आप मंथली बेसिस पे आपको पे करना आएगा। ये इफेक्टिव कब से हो चुका है? ये 1 जनवरी 2021 से हो चुका है, तो काफी टाइम हो गया है अभी इसको इफेक्टिवली हुए हुए। तो उस टाइम के पे आपके पास ऑप्शंस आए थे पोर्टल पे कि QRMP आपको ऑप्ट इन करनी है या ऑप्ट आउट करनी है। तो स्टूडेंट्स को मैंने नॉर्मली उस टाइम पे कहा था कि आप ऑप्ट आउट कर दो अभी, ऑप्ट इन मत करो, क्योंकि बहुत सारी चीजें चेंजेस आने थे, बहुत सारी क्लैरिटी आनी पेंडिंग थी। तो बाद में मैंने कहा था कि आप मार्च में जाके इसको अगर लगा आपको बेनिफिट तो ऑप्ट इन जो करोगे मार्च में करना, अभी जैसा करते आए हो 3 मंथ्स वैसे ही नॉर्मल अपना सबमिट करते रहो। बट बहुत सारे जो क्लाइंट्स हैं उनके साथ गड़बड़ हुई, मतलब जैसे आपके पास भी क्लाइंट्स आएंगे तो उनके साथ मिस्टेक हुई है क्या, उन्होंने कहीं से फाइल कराया था और उन्होंने क्वार्टरली के अंदर ऑप्ट इन कर दिया, क्यों, उनको नॉलेज ही नहीं थी कि भाई एक्चुअल में है क्या। अब दिक्कत क्या हुई, उन्होंने ऑप्ट इन तो कर दिया, अब उनको ये नहीं पता है कि रिटर्न कैसे फाइल होनी है, उसमें कौन सी डिटेल्स देनी है नहीं देनी है, मुझे टैक्स कैसे पे करना है। उसके कारण आपकी जो जनवरी फरवरी मार्च की रिटर्न्स थी ना, वो बहुत ज्यादा दिक्कत वाली हुई बहुत सारे लोगों की। तो मैं उन चीजों को भी डिटेल में अभी कवर कर लूंगा, आपके पास क्या सॉल्यूशन है, कैसे उसको मैनेज करना है, तो वो चीजें क्लियर हो जाएंगी। और जो वीडियो ये बाद में देख रहे होंगे तो उन्होंने तो डिसीजन ले चुके होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और एक और चीज, जो भी वीडियोस आपको मिलती है ना कोर्स में, तो वो सारी अपडेटेड है, ठीक है ना। जीएसटी कोर्स में कोई वीडियो अगर आज से 1 ईयर पहले की भी रिकॉर्डेड है और वो कंसेप्ट में कोई चेंज नहीं है तो ओके है, वो मैंने चेंज नहीं करी है। तो अगर कहीं पे चेंज आता है तो मैं उसको अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। इनकम टैक्स का कोर्स है, जैसे वो कुछ मंथ पहले रिकॉर्ड किया था मैंने, और उसमें लेकिन रेफरेंस मैंने 2019 का भी लिया है, 2 साल पहले तक का रेफरेंस उसमें मैंने लिया है। तो क्यों उस टाइम के रेट उस टाइम पे इंट्रोड्यूस हुए थे वो आज भी एप्लीकेबल है, तो मैंने उस लेटेस्ट रिकॉर्डिंग में भी पुराना रेफरेंस दिया है, तो वो वैलिड तब तक रहेगा जब तक कोई चेंज नहीं है, ओके, उसमें आप बेफिक्र रहना। QRMP के लिए कौन एलिजिबल है? All tax payer whose aggregate turnover PAN based is up to 5 crore, जिनका ऑल पैन बेस पे ऑल ओवर इंडिया टोटल, अगर आपके एक स्टेट से ज्यादा स्टेट में रजिस्ट्रेशन है तो अलग अलग काउंट नहीं करोगे, उनका टोटल बेसिस पे कैलकुलेट करोगे। 5 करोड़ रुपए तक का अगर आपका टर्नओवर है, ठीक है, in the current financial year and the preceding financial year and have already filed their last due form GST 3B who are eligible for QRMP। आपका टर्नओवर 5 CR होना चाहिए, मतलब आपका क्लाइंट का है ना, 5 CR का टर्नओवर होना चाहिए पिछले साल में भी और फिर इस साल में भी आपका 5 करोड़ से नीचे नीचे तक जब तक है तब तक आप इसको एलिजिबल हो सकते हैं। अब इसके मैं ना कुछ if and but लेता हूँ, कुछ अलग अलग कॉम्बिनेशंस लेते हैं कि क्या क्या सिचुएशंस हमारे पास हो सकती है। पहली सिचुएशन, आपका बिजनेस पुराना है, ठीक है, पिछले साल आपका 5 करोड़ से ज्यादा का टर्नओवर था, आप इसके लिए एलिजिबल ही नहीं है, ठीक है। पिछले साल, अब दूसरी ऑप्शन लेते हैं, पिछले साल आपका 5 करोड़ से नीचे का टर्नओवर था, आप एलिजिबल हो गए। इस साल में कब तक एलिजिबल रहोगे? जब तक आपका 5 करोड़ से ऊपर का टर्नओवर नहीं हो जाता, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इस मंथ आपका टर्नओवर, आपको उम्मीद थी कि 5 करोड़ से ऊपर नहीं होगा और ओके आपने QRMP ले ली थी, बट फॉर एग्जाम्पल आपका अगस्त में या सितंबर में वो लिमिट क्रॉस करने वाली है, तो आपको क्या करना होगा, उसको ऑप्ट आउट करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये सिर्फ कब तक के लिए, जब तक आपका टर्नओवर 5 करोड़ तक का है।
थर्ड ऑप्शन, आपका बिजनेस नया स्टार्ट हुआ है, अब पिछला तो लास्ट ईयर में तो कोई बिजनेस था ही नहीं आपका, तो डेफिनेटली आप फिर लास्ट ईयर का कोई डेटा देखोगे भी नहीं ना। इस ईयर आप QRMP scheme ले सकते हो जब तक कि आपका टर्नओवर 5 CR तक नहीं पहुंचता है। 5 CR से ऊपर का आप ये ऑप्शन नहीं ले सकते हो। 5 CR से नीचे ऑप्शनल है, मतलब आपको फायदा लगता है QRMP लेने का लीजिए, नहीं लगता है तो जैसा आज तक करते आ रहे थे अपना रेगुलर बेसिस पे रिटर्न फाइल करते रहिए, उसमें GST 1 और 3 भी मंथली बेसिस पे करिए, आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो वो वाला आपको इसके हिसाब से लेना है। तो मुझे लगता है कि आपका QRMP का पूरी डिटेल्स ओके हो गई होगी, ठीक है। जो कोर्स देख रहे हैं ऐप में तो वो तो कंटिन्यू करते रहिए। अगर किसी और प्लेटफॉर्म पे आपने फर्स्ट वीडियो देखी है तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मिल जाएंगी, वहां से फर्दर कोर्स आप देख सकते हैं, ठीक है। Bye bye.